Hello friends, welcome to my channel Madhu's kitchen में। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ सुपर टेस्टी पालक बनाने का एकदम नया, अलग और ख़ास तरीका शेयर कर रही हूँ। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये 400 ग्राम पालक लिया है और इसको पहले मैंने अच्छे से साफ कर लिया था और उसके बाद दो से तीन बार इसको अच्छे से धो लिया है। और धोने के बाद देखिएगा हमने पालक को इस तरीके से काट लिया है। और अब हम पालक में डालेंगे थोड़ा सा नमक। तो मैंने यहाँ पर ये आधा चम्मच नमक लिया है और अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे पालक के साथ, जिससे कि पालक जो है वो अपना पानी रिलीज कर दे और पालक थोड़ा सॉफ्ट भी हो जाए। तो चलिए हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसको ढककर रख देंगे। जब तक करते हैं हम इसके लिए अगली तैयारी। तो यहाँ पर हमने एक मिक्सर जार ले लिया है और उसमें हमने दो मीडियम साइज के टमाटर को इस तरीके से मोटा मोटा काट कर डाल दिया है। इसी के साथ हम यहाँ पर आठ से दस लहसुन की कलियां डाल देंगे। एक इंच अदरक का टुकड़े को देखिएगा हमने इस तरीके से काट लिया, इसको भी डाल देंगे। दो हरी मिर्च डालकर और इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। फिर हम इसका ढक्कन लगाकर इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा हमने इसका पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है और ये देखिएगा कितना फाइन पेस्ट इसका बनकर तैयार हुआ है। दूसरी तरफ गैस पर हमने एक कढ़ाई रख ली है और उसमें दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालकर इसको अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। अब डालेंगे हम इसमें कुछ खड़े मसाले। तो मैंने यहाँ पर एक टुकड़ा दालचीनी का लिया है, दो सूखी लाल मिर्च ली है, एक चम्मच जीरा लिया है, दो तेज पत्ता ली है, आठ से दस काली मिर्च ली है और चार लौंग ली हैं। इन सभी को डालेंगे और इस टाइम पर गैस की फ्लेम हमने लो कर रखी है। लो फ्लेम पर हम सभी मसालों को कुछ सेकंड के लिए भूनेंगे ताकि जो मसालों का फ्लेवर है वो तेल के अंदर अच्छे से आ जाए। तो अब हम यहाँ पर डालेंगे प्याज। तो यहाँ पर मैंने ये एक मीडियम साइज की प्याज को बारीक बारीक काट लिया है। तो चलिए इसको अब हम भूनेंगे। तो जब तक हमारी प्याज भून रही है, जब तक हम अगली तैयारी करते हैं। पालक को रखे हुए पंद्रह मिनट हो गए हैं और ये देखिएगा पालक ने काफ़ी पानी रिलीज कर दिया है। और अब देखिएगा हम इसको इस तरीके से हाथ में लेंगे, अपनी मुट्ठी बनाएंगे और इसको प्रेस करते हुए हम पालक को निचोड़ेंगे। तो हमें इसको ज़्यादा तेज़ नहीं निचोड़ना है, बस अच्छे से इसमें से पानी निकल जाए इतना ही हमें इसको निचोड़ना है, ज़्यादा प्रेशर हमें इसको नहीं देना है। तो यहाँ पर देखिएगा हमने पालक को अच्छे से निचोड़ लिया है और पालक में देखिएगा इतना पानी निकला है। इस पानी को हमें फेंकना नहीं है, इसे आप ग्रेवी में या फिर पराठे वगैरह बनाएं तो वो आटा गूंदने में यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा प्याज भी हमारी अब भुन चुकी है, प्याज का कलर हल्का हल्का चेंज हो गया है और प्याज सॉफ्ट भी होने लग गई है। इस टाइम पर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच भरकर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये तीखा कम होता है और इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है ग्रेवी में। तो इसको भी हम आधा सेकंड के लिए भूनेंगे। और अब जो हमने मसाले पीस कर रखे थे ना, उनको भी हम कढ़ाई में डाल देंगे और मसालों को पहले हम अच्छे से मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट के लिए भूनेंगे। मसालों को हमें यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरीके से भूनना है, क्योंकि जितनी अच्छी तरीके से हमारे मसाले भुनते हैं ना, उतनी ही ज़्यादा टेस्टी हमारी सब्जी बनकर तैयार होती है। तो यहाँ पर देखिएगा मसाले जो हैं अच्छी तरीके से भुन गए हैं। तो इस टाइम पर हम इसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी, डेढ़ चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे, आधा छोटा चम्मच रेड चिली पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे और अब मसालों को अच्छे से हम मिक्स करेंगे और गैस की फ्लेम एकदम लो कर देंगे। लो फ्लेम पर हम सभी मसालों को अच्छे से मिक्स करते हुए भूनेंगे। मसालों को हमें लो फ्लेम पर ही भूनना है ताकि जो मसाले हैं वो अच्छे से अपना फ्लेवर रिलीज कर सकें। तो चलिए जब तक मसाले भून रहे हैं, जब तक हम करते हैं इसके लिए अगली तैयारी। पालक में सबसे पहले हम दो बड़े चम्मच भरकर डालेंगे बेसन और अब इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच गरम मसाला डालेंगे, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे और इसमें बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर देने के लिए हम इसमें डालेंगे अजवाइन। तो अजवाइन को देखिएगा, पहले हम हथेलियों से इस तरीके से क्रश कर लेंगे, उसके बाद हम इसमें डालेंगे अजवाइन। हमारे डाइजेशन के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है, तो आपके पास हो तो आप ज़रूर डालिएगा। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच अदरक और हरी मिर्च। अदरक और हरी मिर्च हमने क्रश करके लिया है और टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें नमक डाल देंगे, दो चम्मच तेल डालेंगे। और अब देखिएगा इस तरीके से हम इसको अच्छे से मिक्स करते हुए हमें इसका एक डो बनाना है। डो हमें ना तो ज़्यादा हार्ड बनाना है और ना ही बहुत सॉफ्ट बनाना है। ज़रूरत लगेगी तो हम इसमें बेसन और ऐड करेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा हमने इसका डो बनाकर तैयार कर लिया है और ये ना तो ज़्यादा हार्ड है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट है। मीडियम हमें इसका डो बनाकर तैयार करना है। और अब हम इसके देखिएगा इस तरीके से तीन पार्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। बराबर बराबर हम इसके तीन पार्ट बना लेंगे और एक पार्ट लेंगे और देखिएगा इस तरीके से हम इसको अपने हाथों पर फैलाएँगे। अगर ये आपके हाथों पर चिपके तो आप थोड़ा सा ऑयल लगा लें। तो यहाँ पर देखिएगा इस तरीके से हम इसको फ्लैट करते हुए अपने हाथों पर, हथेलियों पर फैला लेंगे। तो यहाँ पर देखिएगा हमने इसको अपने हाथ पर अच्छे से फैला लिया है। इस टाइम पर हम इसमें डालेंगे पनीर। तो हमने यहाँ पर देखिएगा ये 100 ग्राम पनीर को इस तरीके से ग्रेट कर लिया है। ग्रेट करे हुए पनीर को आप इस तरीके से इसके ऊपर फैला दीजिए। चाहे तो आप पनीर को स्किप भी कर सकते हैं, ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, मगर इस तरीके से जब आप ये बनाएँगे ना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होते हैं। आप चाहें तो खाली पालक का रोल भी बनाकर इनको तैयार कर सकते हैं। तो देखिएगा अब हम इस तरीके से एक साइड से इसको इस तरीके से रोल करते हुए लेकर आएँगे और दोनों साइड से इसको रोल कर देंगे और साइड से देखिएगा हम इस तरीके से इनको दबाते हुए बंद कर देंगे, दोनों साइड से इनकी हम बंद कर देंगे। तो देखिएगा इसी तरीके से हम इनको दोनों साइड से बंद कर देंगे और हाथों से देखिएगा इस तरीके से हम इनको रोल कर लेंगे। तो इसी तरीके से हम सभी रोल को बनाकर तैयार कर लेंगे। और दूसरी तरफ देखिएगा जो हमारा मसाला है वो भी अच्छे से भुन गया है। ये देखिएगा मसालों ने ऑयल को रिलीज कर दिया है। इसका मतलब है कि जो मसाला है हमारा काफ़ी अच्छी तरीके से भुन गया है। तो इसको एक बार हम अच्छे से चला लेंगे।
और इस टाइम पर हम इसमें एक बड़ा चम्मच भरकर फ्रेश मलाई का डाल देंगे। तो मैं यहाँ पर जो घर की मलाई होती है ना, वही यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो फ्रेश क्रीम भी ले सकते हैं, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो मलाई को भी देखिएगा, हम दो मिनट के लिए इस तरीके से चलाते हुए भूनेंगे। और जिस कटोरी से हमने मलाई डाली है, उसमें भी थोड़ा सा पानी डालकर हम मसालों में डाल देंगे। और अब हम इसमें आधा कप पानी और डालेंगे ताकि जो हमारे मसाले हैं बहुत ही अच्छी तरीके से भुन जाएँ। और अब इसको भी एक बार अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। और अब देखिए कोई एक गहरी कटोरी ले लेंगे और उसमें थोड़ा सा पानी रखेंगे। आपके पास अगर दूध पे ढकने वाली जाली हो तो आप वो भी ले सकते हैं। और देखिएगा एक प्लेट लेंगे जिसमें हमने ये रोल को बनाया था और ये प्लेट हम कटोरी के ऊपर रख देंगे और अब हम कढ़ाई को कवर कर देंगे और सात से आठ मिनट के लिए हम इनको मीडियम टू लो फ्लेम पर पकाएँगे। तो इनको पकते हुए लगभग आठ मिनट हो गए हैं तो चलिए अब इनको चेक कर लेंगे। तो किसी चाकू के हेल्प से हम इनको चेक कर लेंगे। ये देखिएगा इस तरीके से हम रोल के अंदर डालेंगे और ये देखिएगा चाकू हमारा एकदम क्लियर निकल कर आया है। इसका मतलब है कि जो रोल है एकदम पक चुके हैं। तो चलिए अब हम इनको कढ़ाई से निकाल लेंगे और कटोरी के अंदर जो ये पानी है इसको भी हम मसालों में डाल देंगे। और यहाँ पर देखिएगा हमारे मसाले हैं ये भी बहुत ही अच्छी तरीके से भुन गए हैं। मसालों से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और मसालों ने ऑयल को पूरी तरीके से रिलीज़ कर दिया है। तो चलिए अब हम इसमें थोड़ा पानी और डाल लेंगे। तो मैं यहाँ इसमें एक गिलास पानी डाल रही हूँ। ग्रेवी आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो चलिए जब तक ग्रेवी में उबाल आ रहा है हम इन रोलों को कट कर लेंगे। तो रोल भी अब अच्छे से ठंडे हो गए हैं और ये देखिएगा कितने बढ़िया रोल बनकर तैयार हुए हैं। एकदम सॉफ्ट रोल बनकर तैयार हुए हैं, ये देखिएगा। तो चलिए अब रोल को हम काट कर तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से देखिएगा हम इनको हल्के हाथों से कट करेंगे क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हैं, एकदम टूट भी सकते हैं। तो इनको इस तरीके से हम हल्के हाथों से कट कर लेंगे। इसी तरीके से हम तीनों रोल को काट कर तैयार कर लेंगे और ये देखिएगा कितने बढ़िया हमारे रोल बनकर तैयार हुए हैं। ये देखिएगा एकदम सॉफ्ट रोल बनकर तैयार हुए हैं। इस टाइम पर आप चाहें तो इनको सेलो फ्राई भी कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और आप ना इनको चाय के साथ एज अ स्नैक्स भी ले सकते हैं। और दूसरी तरफ़ देखिएगा जो हमारी ग्रेवी है वो भी एकदम तैयार हो गई है, उसमें एक अच्छा सा उबाल आ गया है। तो इस टाइम हम इसमें आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा और आधा चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। एक बार ग्रेवी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब पालक वाले रोल को हम ग्रेवी के अंदर डाल देंगे और इन्हें भी एक बार अच्छे से हम ग्रेवी के साथ मिक्स कर लेंगे। तो देखिएगा हल्के हाथों से हम इनको मिक्स करेंगे क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हैं, तो हम इन्हें ज़्यादा चलाएँगे नहीं। और यहाँ पर देखिएगा हमारे पास ये दो बड़े चम्मच ग्रेट करा हुआ पनीर है। ये वही पनीर है जो हमने पालक के अंदर फिल किया था, ये बच गया था, तो इसको भी हम ग्रेवी में डाल देंगे। और एक बार हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद हम कढ़ाई का ढक्कन लगा देंगे और पाँच मिनट के लिए हम इनको मीडियम टू लो फ्लेम पर पकाएँगे। यहाँ पर सभी चीज़ें पकी हुई हैं तो ये बहुत ही जल्दी पककर तैयार हो जाते हैं। और यहाँ पर देखिएगा इनको पकते हुए पाँच मिनट हो गए हैं और हमारी सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। ये देखिएगा कितनी बढ़िया इसमें कलर आया है और बहुत ही अच्छी इसमें खुशबू आ रही है।
बहुत ही टेस्टी हमारी पालक पनीर की सब्जी बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो ग्रेवी अभी आपको थोड़ा पतला लग रही होगी, लेकिन जैसे जैसे ये ठंडी होगी वैसे वैसे ये थोड़ी गाढ़ी होती जाएगी। तो चलिए इस टाइम पर हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसको दो मिनट के बाद हम सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की बनाई पालक रेसिपी थोड़ी सी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और जो चैनल पर पहली बार आए हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे कि मेरी आने वाली सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। Thank you.